हेलो फ्रेंड्स, हम लोग NIC का जो अभी एग्ज़ाम होने वाला है, जो वैकेंसी आया है उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि किस टाइप का एग्ज़ाम है, इसके syllabus के बारे में, इसका CUTOFF कैसे जाता है और मतलब कितने वैकेंसीज़ वगैरह आए हैं। डिटेल में हम लोग COMPUTER SCIENCE का syllabus और ऑल syllabus को डिस्कस करेंगे। आइए टाइप ऑफ एग्ज़ाम देखते हैं। ये ऑब्जेक्टिव टाइप का एग्ज़ाम है, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एक एक नंबर का क्वेश्चन आता है, ठीक है। टोटल 120 क्वेश्चन रहते हैं और निगेटिव मार्किंग 0.25 है, मतलब 1/4। CUTOFF जो है 50% जनरल के लिए, 40% OBC और 30% SC ST वाले कैटेगरी वालों के लिए है। लेकिन ओवरऑल CUTOFF जो है हमारा जितने नंबर ऑफ अप्लाइड किए हैं उस हिसाब से ही निकलता है कि मतलब कितना CUTOFF जाएगा इसका। आप प्रीवियस ईयर का CUTOFF देख सकते हैं। मैं एक और वीडियो बनाऊंगी जिसमें आपको CUTOFF ईयर वाइज दिया रहेगा कि कितना CUTOFF गया था पिछले साल, उससे आप कंपेयर कर सकते हैं। आइए अब हम लोग देखते हैं किस टाइप का 120 क्वेश्चन रहता है। इसमें दो टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, एक होता है जेनरिक, एक होता है टेक्निकल सेक्शन। जेनरिक सेक्शन से हमारा 35% क्वेश्चन आता है और टेक्निकल क्वेश्चन हमारा 65% रहता है। मतलब कि 120 क्वेश्चन में 42 question, total number of generic question is 42 और 78 टोटल क्वेश्चन हमारा COMPUTER SCIENCE का रहता है। आइए हम लोग एक एक करके पूरे syllabus को डिटेल्स में देखते हैं कि जेनरिक में क्या है और टेक्निकल में क्या है। तो मैं बता दूं, जेनरिक में आपका नॉर्मल syllabus आता है, मतलब जनरल एप्टीट्यूड, लॉजिकल रीजनिंग और आपका इंग्लिश। तो ये तीनों पूरे syllabus से आता है, आप वो प्रिपेयर कर ले। रीजनिंग में मतलब आपको पूरा रीजनिंग का सेक्शन थोड़ा थोड़ा पढ़ना होगा। मैं सबका क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर करूँगी, उसका अलग अलग वीडियो बनाऊँगी, वो आप वॉच आउट कर सकते हैं। फिर आइए हम लोग COMPUTER SCIENCE के बारे में बात करते हैं। ये SCIENTIST B के पोस्ट के लिए इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स सबसे पहला हमारा पोर्शन आता है, जिसमें हम लोगों को propositional logic, first order logic, जो कि हम लोग गेट के syllabus में पढ़े हैं। अगर आप नहीं पढ़े हैं तो प्रीवियस ईयर गेट का क्वेश्चन उठा के देखिए कि क्या क्या क्वेश्चन आया है। और मैं कुछ वीडियोस बनाऊंगी, कुछ नहीं मतलब अभी मैं टोटली वीडियो बनाऊंगी ईयर वाइज NIC का प्रीवियस ईयर जो पूछा गया, सेक्शन वाइज और सब्जेक्ट वाइज, प्रोबेबिलिटी और set theory and algebra set, ये सब भी हम लोगों को पढ़ना है इसमें इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में। इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में ही हम लोगों को ये तीन टॉपिक और है जो पढ़ना है, लीनियर अलजेब्रा, ग्राफ थ्योरी और कॉम्बिनेटरीज, जिसमें परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन है, काउंटिंग है, समेशन है। और नीचे देखिए ये connectivity, spanning tree, cut vertices, algebra of matrices, eigen value, eigen vector, ये सब आप लोग पढ़े हैं, ऑलरेडी पढ़ चुके हैं 11th 12th में। जैसा कि आप लोग को याद होगा कि आप लोग ये सारा चीज़ पढ़े हैं। अब गेट में भी जब जो गेट का प्रिपरेशन कर रहे हैं वो लोग भी ये सब ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो हम लोग अब नेक्स्ट है हमारा ये इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में ही आता है न्यूमेरिकल मैथमेटिक्स। आप लोग पढ़े होंगे न्यूमेरिकल मैथमेटिक्स सेकेंड ईयर में।
इंजीनियरिंग के, जिसमें न्यूटन रैप्सन है, ट्रेपेजॉइडल रूल है, सिम्पसन्स रूल है, LU decomposition है। कैलकुलस तो आपने 11th 12th में ही पढ़ा है, वही सेम चीज़ आपको पढ़ना है। सेम बुक उठाइए, कुछ क्वेश्चंस लगाइए, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस मैं करवा रही हूँ, उस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को बस आप एक बार देखते जाइए, फिर हो जाएंगे आपके सारे सॉल्व। अब computer science mainly core subject के ऊपर हम लोग फोकस करते हैं कि डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स पहला हमारा सब्जेक्ट है, जिसमें हम लोग जो पढ़े मिनिमाइजेशन टेक्निक, के मैप और कम्बिनेशनल और सिक्वेंशियल सर्किट्स जो पढ़े हैं हम लोग, और नंबर सिस्टम के बारे में जो पढ़े हैं हम लोग, fixed and floating point number representation जो हम लोग पढ़े हैं, इतना हमको डिजिटल लॉजिक में पढ़ना है। इसका भी प्रीवियस ईयर पेपर मैं करूँगी। फिर कोआ में आप लोग देखिए ALU, DMA, cash के बारे में, स्टोरेज के बारे में पढ़ना है। तो फिर नेक्स्ट है हमारा एनालॉग एंड डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, और ये सब्जेक्ट जो है इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए ज़्यादा फैमिलियर है, जिसमें AM, FM ये सब आप लोगों को पढ़ना है। आप फ्रोज़न का बुक ले लेंगे अगर नेटवर्किंग के लिए, कंप्यूटर नेटवर्क के लिए, तो आप ये सारा जो पोर्शन है वो उसमें कवर्ड है, तो आप एक बार उसमें पढ़ सकते हैं। बाय the way मैं सारा क्वेश्चंस जैसा कि मैं बता रही हूँ प्रीवियस ईयर पेपर में ऑलरेडी सॉल्व करूँगी, ईयर बाय ईयर अपलोड करूँगी, तो आप वो देख सकते हैं। और जहाँ भी प्रॉब्लम हो, जिस टॉपिक में भी प्रॉब्लम हो, आप नीचे कमेंट करेंगे, मैं वो टॉपिक स्पेशली आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊंगी उसको क्लियर करने के लिए। फिर डिजिटल कम्युनिकेशन सेम हम फ्रोज़न के बुक से ही ये सब चीज़ कवर कर लेंगे। आप फ्रोज़न का बुक उठाइए कंप्यूटर नेटवर्क का जो है, और उसमें PCM, DPCM सब स्टार्टिंग के ही कुछ चैप्टर्स में है, ये आप वहाँ से बेसिक नॉलेज ले लीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखिए, इतना एनफ होगा आपके लिए जो COMPUTER SCIENCE वालों के लिए। और इलेक्ट्रॉनिक्स वालों को तो ऑलरेडी इसका नॉलेज होगा ही, वो मेनली CS पे फोकस करें। फिर नेक्स्ट हमारा ये CS branch का है, programming and data structure, programming in C। फिर हमको प्रोग्रामिंग इन सी में मेनली हम लोग क्या functions, recursions, parameter passing, scope binding, abstract data type, array, stacks, यही सब हम लोग पढ़ रहे हैं। Search tree, binary heaps, object. फिर मेनली हमको ऊप्स का कॉन्सेप्ट इसमें पढ़ना है, इनहेरिटेंस, पॉलीमॉर्फिज्म, इनकैप्सुलेशन। फिर नेक्स्ट है हमारा एल्गोरिथम सब्जेक्ट है, जो कि गेट में भी हम लोग पढ़े हैं, जिसमें एसिम्प्टोटिक नोटेशन के बारे में पढ़ना है। मेनली जो हम लोग पढ़ते हैं कि ग्रीडी मेथड और डिवाइड एंड कॉन्कर मेथड, मतलब ग्रीडी और मेनली जो होता है हमारा डायनेमिक प्रोग्रामिंग में होता है, तो वही डायनेमिक प्रोग्रामिंग के अंदर हम लोग का क्या क्या मेथड है, मतलब पूरा एल्गोरिथम को आपको थोड़ा बहुत तो देखना पड़ेगा। मतलब फिर हैशिंग मेथड के बारे में, सर्चिंग, सॉर्टिंग, ये सब पढ़ना है। फिर TOC के बारे में पढ़ना है। TOC हमारा एक सब्जेक्ट है जिसको हम लोग ऑटोमेटा भी कहते हैं। इसमें आपको पूरा पढ़ना होगा, regular, context free, context sensitive और रिकर्सिव लेवल और ट्यूरिंग मशीन, सब अनडिसाइडेबिलिटी, सबके बारे में आपको पढ़ना है इसमें। और कंपाइलर डिज़ाइन भी एक छोटा सा टॉपिक है जो आप 2-3 दिन में कवर मेनली कर ही लेंगे, वही आपको पढ़ना है। लेक्सिकल एनालिसिस, पार्सिंग वगैरह के बारे में, कोड जनरेशन के बारे में, ऑप्टिमाइजेशन के बारे में बुक रेफर कर दिया गया है। फिर operating system mainly CS वालों का स्ट्रॉन्ग ही होता है, क्योंकि मेनली थ्योरी होता है, प्रोसेस, थ्रेड्स, कम्युनिकेशन, Concurrency, deadlock, CPU scheduling, memory management, virtual memory, file system, input output system, protection, security, जो कि मेन हम लोग CS वाले, BCA वाले, MCA वाले, ये सब्जेक्ट में हम लोग यही अभी तक पढ़े हैं, तो वो है मेनली हम लोग गैल्विन से ही पढ़े हैं, तो मैंने गैल्विन को ही रेफ़र किया है। फिर डेटाबेस मेनली हम लोग कोड से पढ़ते हैं, तो कोड को मैंने रेफ़र किया है। तो डेटाबेस वही बेसिक है बीटेक वाला, ER model, relationship model, SQL के बारे में जानना, B और B plus tree के बारे में जानना। B और B plus tree से काफ़ी क्वेश्चंस न्यूमेरिकल आते हैं, मैं उसको वन बाय वन सॉल्व करी हूँ। 2018, 2017 ईयर वाइज जो भी पूछा गया है उसमें लिख दिया गया है कि डेटाबेस से क्वेश्चन आया है, किस मॉड्यूल किस टॉपिक से ये क्वेश्चन आया है। ट्रांजेक्शन से भी काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। फिर हमारा सिस्टम एंड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग से क्वेश्चन आता है, जिसमें हमको आप सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का syllabus आप लोग पढ़े हैं, प्लानिंग और जो हम लोग SDLC वगैरह बनाते हैं वही है, इम्प्लीमेंटेशन, मेंटेनेंस, टेस्टिंग, ये आप कहीं से भी थोड़ा थोड़ा बहुत भी नॉलेज ले लेंगे तो ये एनफ है। और प्रीवियस ईयर पेपर मैं सॉल्व कर रही हूँ, कंटिन्यूसली काम चल रहा है, वन बाय वन वीडियोस upload होते जाएंगे, आप लोग बस इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और देखते जाइएगा। फिर है कंप्यूटर नेटवर्क, जो कि गेट में भी है, वही OSI model, मतलब सेम गेट का syllabus आप समझ लीजिए। IPv4, IPv6 में डिफरेंस क्या है, एप्लीकेशन लेयर्स पे कितने सारे प्रोटोकॉल्स है, उस प्रोटोकॉल्स के बारे में बेसिक नॉलेज देख लीजिए। अगर आप लोग नहीं कर पाए तो मुझे बता दीजिएगा, इसका मैं छोटा छोटा टॉपिक बना दूंगी और उसका वीडियो बना रहेगा, आप लोग वहाँ से रेफर भी कर सकते हैं। और प्रीवियस ईयर पेपर तो सॉल्व रहेगा ही, सिग्नेचर, ये डिजिटल सिग्नेचर और फायरवॉल्स के बारे में पढ़ना है, क्रिप्टोग्राफी के बारे में पढ़ना है, थोड़ा थोड़ा बेसिक पढ़ना है। और अब ये तीन जो टॉपिक है ये न्यू टॉपिक है। वेब टेक्नोलॉजी HTML5 के बारे में न्यूएस्ट वर्जन है, उसके बारे में पढ़ना है। CSS3 newest version है CSS का, उसके बारे में पढ़ना है। XML के बारे में पढ़ना है, मतलब वेब सर्वर, MVC architecture, ये एकदम छोटा छोटा टॉपिक है। अगर आप लोग को प्रॉब्लम हो रहा है बता दीजिए, टॉपिक का नाम लिख दीजिए, जिस पे ज़्यादा कमेंट रहेगा उस पर मैं बना दूंगी वीडियो। और फिर cyber security and emerging technology, ये भी एक नया टॉपिक है, क्लाउड टेक्नोलॉजी भी नया टॉपिक है, ये सब रीड आउट करना है। अब जैसा कि मैंने बताया कि मैं वीडियोस बना रही हूँ, तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बटन को ऑन कर लीजिए, ताकि STUDY TABLE से जो भी वीडियोस आपको मिल रहा है NIC का, मेनली NIC का भी बनेगा प्रीवियस ईयर पेपर, फिर जो मेन टॉपिक्स क्वेश्चंस पूछ रहे हैं ज़्यादातर उसके ऊपर हम बनाएंगे। चलिए, thanks for watching my video.